मॉर्निंग। हम तैयार तो वैसे भी थे कि fed आज देर रात फैसला लेकर आएगा, लेकिन उससे पहले ये फिर से बैंकिंग क्राइसिस का उभरना, ये डेट डिफॉल्ट क्या है, एग्जैक्टली हुआ क्या है जो कहते हैं ना, it has spooked the market.
एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली Morning Neha, जो हम कल बात भी कर रहे थे एक बार कि हाँ। अगर यही चीज जो कल फर्स्ट रिपब्लिक का हमने टेक ओवर देखा था, अगर यही चीज दो महीने पहले होती तो आप बैंक्स में भारी गिरावट देखते।
हाँ, भारी गिरावट देखते, एग्जैक्टली।
कल वही एक्शन आपने फिर छोटे बैंक्स में आते हुए देखा, जिसकी वजह से बाजार के मूड पर भी असर पड़ा। वैसे भी fed की पॉलिसी है तो उससे पहले बाजार को एक बार हल्का होना ही था, वो तो बाजार हो ही गया, बट इसके साथ ही बैंक्स में एक बार फिर से चिंता लौटती हुई दिखी है, जिसका एक्शन ज्यादा आपको स्क्रीन पर आते हुए दिखा, जिसकी वजह से आज सुबह भी आप सारे ग्लोबल बाजारों में कमजोरी देख रहे हैं। ऑफकोर्स चीन और जापान दोनों ही एशिया के हैवी वेट्स आज बंद है, बट बाकी सारे बाजार देखेंगे वहां पर गिरावट है। एसजीएक्स निफ्टी पर देखेंगे तो सत्तर पचहत्तर अंकों की वीकनेस आपको दिख रही है। अमेरिकी फ्यूचर्स फिलहाल एकदम सपाट कारोबार आपको करते हुए दिख रहे हैं, बट कल शाम लगातार दूसरे दिन आपने अमेरिका में कमजोरी देखी है। कल तो 370 अंक फिसला है डाउ, और इंट्राडे में तो 600 से ज्यादा की गिरावट आई थी, ऑलमोस्ट सवा छह सौ अंक इंट्राडे में डाउ में आपने गिरावट आती हुई देखी थी। वहां से थोड़ा बाजार संभले भी, बट कमजोरी के साथ बंद हुए। ब्रॉड बेस्ड सेलिंग आपने आती हुई देखी है। नैस्डैक एक परसेंट से ज्यादा नीचे था, वहीं स्मॉल कैप्स और मिड कैप्स में ज्यादा गिरावट थी। रसल 2000 में आपने दो परसेंट की भारी गिरावट देखी है। इनका VIX जो है वो भी साढ़े दस परसेंट कल उछला है, एक हफ्ते की ऊंचाई पर आते हुए दिखा है, तो वॉलेटिलिटी भी थोड़ी बड़ी है fed policy से पहले। बट fed policy पर तो नजर है, बैंकिंग की चिंता ज्यादा प्रभावी थी कल के एक्शन में, और अक्रॉस द बोर्ड हमने देखा है कि कल बैंक शेयर्स में गिरावट आई and of course small banks में ज्यादा गिरावट थी। फर्स्ट रिपब्लिक के टेकओवर के बाद अब वही चिंता है कि किस हाल में है बाकी के छोटे मोटे बैंक्स आपके। तो नजर डालिए पैकवेस्ट फिन बैंकॉप, यहां पर आपने 28 परसेंट की कल गिरावट आते हुए देखी है। वेस्टर्न अलायंस 15 परसेंट नीचे था। कोमेरिका में आपने 12 परसेंट की गिरावट देखी है। जायंस बैंकॉप 11 परसेंट फिसला है, की कॉप 9 परसेंट नीचे था, यूएस बैंकॉप भी 7 परसेंट नीचे था। इसके साथ ही सिटीजन्स फाइनेंशियल और नॉर्दर्न ट्रस्ट ये भी बैंक से जहां पर गिरावट है। तो अक्रॉस द बोर्ड जो भी इनके छोटे मझोले बैंक्स हैं वहां पर आपने भारी भारी गिरावट आती हुई देखी है। डर वही है कि इनके फाइनेंशियल हालात कैसे हैं। फर्स्ट रिपब्लिक को तो अभी हमने टेक ओवर होते हुए देख ही लिया है। इसके अलावा जेपी मॉर्गन जो परसों दो परसेंट उछला था फर्स्ट रिपब्लिक के टेक ओवर के बाद, कल ये भी डेढ़ परसेंट नीचे बंद हुआ है। तो यहां पर भी आपने वीकनेस आती हुई देखी। बैंक्स के अलावा इकोनॉमी से जुड़े स्टॉक्स में भी आपको गिरावट देखी। थोड़ा नतीजों का भी एक्शन था। फोर्ड और स्टारबक्स दोनों के नतीजे आए, नतीजे अच्छे थे। बाजार के दौरान स्टॉक्स थोड़े कमजोर थे, बट उसके बाद यहां पर पोस्ट मार्केट में थोड़ी खरीदारी हुई है, जिसकी वजह से डाउ फ्यूचर्स थोड़ा आपको स्टेबल दिख रहे हैं। तो नतीजों के दम पर तो आपको एक्शन दिख ही रहा है, बट ऑफकोर्स आज की सबसे बड़ी खबर है आपके लिए यूएस fed की पॉलिसी। लगभग सभी लोग मान रहे हैं कि आज एक चौथाई परसेंट की हाइक होने वाली है। नब्बे परसेंट जानकार इस समय मान रहे हैं कि आज एक चौथाई परसेंट का हाइक होगा। सबसे बड़ी बात यही है कि आगे के आउटलुक को लेकर fed का क्या कहना होता है, क्या ये आखिरी रेट हाइक है या नहीं, ये बाजार जानना चाहेगा। बट इंटरेस्टिंगली आज fed policy उम्मीद तो सबकी है कि दरें बढ़ेंगी, बट कल आपकी बॉन्ड यील्ड फिसल कर थ्री पॉइंट फोर परसेंट पर आ गई। ये दो दिन पहले 3.55 परसेंट की थी। तो बॉन्ड मार्केट भी शायद अब आगे का प्राइसिंग करते हुए देख रहे हैं कि और रेट हाइक्स नहीं होने वाले, बट देखते हैं आज शाम पावल साहब का क्या कहना है आगे के आउटलुक को लेकर। यूरोप में भी हमने देखा एक सवा एक परसेंट की गिरावट थी, यहाँ पर वीकनेस थी। फ्लैश इन्फ्लेशन डेटा आया सात परसेंट पर है इस समय, अभी भी अनुमान से काफी ज्यादा ये आंकड़ा आ रहा है। एंड ऑफ कोर्स ज्यादा एक्शन आपने कमोडिटी बाजार में देखा, एक तो डॉलर इंडेक्स फिसल कर 102 के नीचे आ गया है, बट मोर इंपॉर्टेंटली सोना ये 2000 के ऊपर गया है। कल ऑलमोस्ट चालीस डॉलर की बढ़त आपने आती हुई देखी है, तीन हफ्ते की ऊंचाई पर है। कच्चा तेल पांच हफ्ते के निचले स्तर पर है, कल पांच परसेंट आपको लुढ़कते हुए दिखा है। भारी गिरावट यहां पर आई है, पिचहत्तर डॉलर पर ब्रेंट आते हुए दिख रहा है। चार महीने के बाद सबसे बड़ी इंट्राडे गिरावट आपने कल तेल में आती हुई देखी है। बेस मेटल्स में भी सुस्ती थी, एग्री कमोडिटीज में भी गिरावट आई है। तो थोड़ा ये बैंकिंग संकट से मूड जरूर लड़खड़ाया है। अब देखते हैं fed इसे संभालता है या और बिगाड़ता है आज शाम को।
हम्म चलिए, तो अब पूरी तरह से ये fed पे निर्भर करेगा कि फैसला तो वो जो लेते हैं, लेकिन आगे स्टैंड किस प्रकार का निकल कर आता है ये महत्वपूर्ण होगा, उसी पर मार्केट्स रिएक्ट करते दिखेंगे। शुक्रिया दीप, वो पूरी डिटेल दर्शकों के सामने रखने के लिए।